जिला प्रशाशन द्वारा कचहरी कलब के मैदान में तीन दिवस्या अस्थाई पटाका की दुकान लगाने की अनुमती दी गई है जहां लाइसेंसी पटाका के दुकानदार अपनी दुकाने लगाकर बिकरी कर रहे हैं जिसके संबन्द में दुकानदारों ने बताया कि अधिकतर लोग चुर्चुरी, अनार, रॉकेट, साट शॉट, वीशॉट, तीशॉट के खरेदारी कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि प्रशाशन के द्वारा गाइडलाइन जारी किया गया है, ग्रीन पटाकों की विक्री करनी है, जिसको देखती हुए ग्रीन पटाका बेचा जा रहा है। उन्होंने बताया कि पहले दिन विक्री थोड़ी कम है, कल से विक्री में तेजी आने की उमीर है। इस सम्मध में गुरगपुर ने उसे बात करते हुए पटाका के विक्रताओने कहा। मेरा इस गौरब कुमार गुप्ता फुटकर वेपारी पटाका विक्रताओने कि अब यहां पर हर तरह के पटाके हैं, जो जनरली चुर्चुरी है, अनार है, चर्की है, रॉकेट है। 60 ऐसे एक है, 60 ऐसे ठॉट्ब है, जो जो… बीजन का प्लड़ी चर्खी अनर यही डिमांड रहता है बाकी तो हरकोई सोचता है कुछ नए में इसलिए लोग कोचते हैं कुछ निया आया है जो निया रहता है आधा आइटम रहता है उसको दिखाजाता है एक डिखाए जता है करा तो बिखरी और देखी अभी तो आज पहला दिन धन्तेरस है और आज के दिन मानके चलिए कि बस एक सुरवात देखा जाता है कि सुरवात हो जाता है वाकि विक्री का में समय छोटी दीवाली बडी दीवाली यहीं दो टाइम रहते हैं जो उक्रीं के से दुकान लगाते हैं हम अपने पर जो आप बीसो साइस लगा रहा है अब क्या डिमाड पटा करें लोग क्रीद मांड़ के यो बच्चों लोग को चोटा ऐटम दिलाते हैं जो ता बस बड़े लोग होते थुढ़ सा जे इसकार ले लेते हैं यह सब है इसका इसाट और जाता भी विक्री आज अभी सुरुवातिंग है अभी अभी कस्टमर्स तो तरह है नहीं सुरुवातिंग आज है आज से वह सुनिल कुमार गुपता पटाकर बेचेंगे भी तो मना कर देंगे आप उस पटाकर मत बेचिये अबी आज प्रहे दिन अभी आज तो पहले इन बहुत अज बहुत अज लगा बो एक अभी आज तो पहला दीन है अब हेला है और धन्तल़ का दिन है ताकि अच्छे से वंगी नहीं हो जाया है आज के दिन बहुत सूभ भूमाना जाता है धन्तिरस के वज़ा से दुकान लगा दिया गया यही बहुत अच्छी बात है कि दुकान लग गई है हम लोग गठ रहे हैं बस कि कि ते तालों से लगाते या रहे हैं यह मेरा भीया थे ते रहमा साल है